हे वाईटी की हालचाल, welcome back to the channel. दोस्तों पीछे देख रहे हैं ना आप लोग kashmir और manali का ये नज़ारा कितना जबरदस्त हो चुका है, पूरी एकदम वाइट हो चुकी है kashmir की ये गुलमर्ग और सोनमर्ग और manali का सोलांग वैली, अटल टनल कितना एकदम पूरा वाइट वाइट हो चुका है, देख करके ही मजा आ रहा है। लेकिन दोस्तों आप लोगों तक स्नोफॉल प्रेडिक्शन वीडियो पहुंचाने के पीछे YTBHARAT की बहुत ज्यादा मेहनत लगती है। और उसके बाद एक चीज मैं आपको और बताना चाहूंगा कि स्नोफॉल प्रेडिक्शन वीडियो YTBHARAT पर पहले आती है, उसके बाद सेम प्रेडिक्शन बहुत सारे यूट्यूबर भी YTBHARAT के इस वीडियो को देख करके करते हैं और आप लोगों तक खबर पहुंचाते हैं। मेरे को बहुत अच्छा लगता है कि YTBHARAT की इंफॉर्मेशन किसी ना किसी माध्यम से, चाहे मैं पहुंचाऊं या कोई और पहुंचाए, आप लोगों तक पहुंचती है और आप लोग बिल्कुल सटीक जानकारी लेकर के जाते हैं, स्नोफॉल का मजा उठाते हैं। नवंबर में भी जब स्नोफॉल होगी तो स्नोफॉल प्रेडिक्शन वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना करके लेता आऊंगा। इस साल के लिए जो मैंने बनाया था स्नोफॉल प्रेडिक्शन नवंबर से लेकर के मार्च तक का, उसका सक्सेस रेट रहा लगभग 95%। और मैंने खुद अब की बार एक्सपेरिमेंट किया, मैंने बताया था कि 7 मार्च के आसपास शिमला में आपकी रेनफॉल होगी, स्नोफॉल नहीं होगी, और वही हुआ। मैं जब 7 मार्च को अब की बार शिमला में था तो रेनफॉल होना स्टार्ट हो गया। दोस्तों स्नोफॉल प्रेडिक्शन मेरी जो होती है वो बहुत सक्सेस रही है इस साल, और उसके पीछे सबसे ज्यादा आप लोगों का सपोर्ट रहा, प्यार रहा, विश्वास रहा। आप लोग घूम करके आए अपनी फैमिलीज के साथ, फ्रेंड्स के साथ, पार्टनर के साथ, आप लोगों ने एंजॉय किया, बहुत सारी क्लिप शेयर करी हमारे साथ जो आप YTBHARAT पर देखते भी रहे। अब आपको मैं बताने जा रहा हूं अटल टनल के बारे में। दोस्तों अभी जो स्नोफॉल हुई है 22 मार्च को, उसके बाद अटल टनल बंद हो गया है। कुछ दिनों बाद ये वापस से आप लोग के लिए खोल दिया जाएगा, आप जा करके एंजॉय कर सकते हैं। लेकिन अब नेक्स्ट बात यह है, क्या ये स्नोफॉल कब तक बनी रहेगी, गिरने के बाद ये कब तक पड़ी रहेगी? तो मैं आपको बताता हूं कि कम से कम 7 दिन तक तो ये सोलांग वैली में बनी रहेगी। और अगर आप अटल टनल की बात करें तो ये ऊपर की पहाड़ियों पे तो लंबे समय के लिए रहेगी, लगभग 20-25 दिन, लेकिन नीचे ये कम से कम 10 से 15 दिन कम से कम रहने वाली है। और ऊपर ये तो अभी रहेगी, आपका टाइम लगेगा करीब एक महीना इसे गलने में। उसके बाद आपका टाइम आ जाएगा, जो आपका अटल टनल से लेह के लिए जो रास्ता है वो खुल जाएगा। और खुलने की संभावना जो बनी हुई है वो अप्रैल के अंदर बनी हुई है। हो सकता है जल्दी से वो अप्रैल में लेह का रास्ता जो आपका खोल दिया जाए, या तो मिड अप्रैल में या मिड के बाद आपका ओपन हो जाए। और बात अगर करें आपकी खास करके रोहतांग पास के ओपन होने की, तो रोहतांग पास ओपन होने में लगभग I think मई का या तो फर्स्ट वीक जाएगा या सेकंड वीक जाएगा, रोहतांग पास आपका ओपन हो जाएगा। और आप लोग भी जा सकते हैं, रोहतांग पास घूम करके आ सकते हैं। और जो लेह लोग जाने वाले हैं बाइक के थ्रू या कार के थ्रू, लेह का नज़ारा लेने वाले हैं, पैंगोंग लेक देखने वाले हैं, लद्दाख जाने वाले हैं, उनके लिए बस टाइम आ ही रहा है। बुकिंग करा लीजिए YTBHARAT पर भी। लेह और लद्दाख के पैकेज लाए गए हैं, उनको आप देखिए और जाकर के बुक करवा लीजिए अगर जाना चाहते हैं तो।
आगे आपको मैं बताने जा रहा हूं Kashmir का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रैवल पैकेज जिसको आप बुक करवा सकते हैं और इसी तरह के नज़ारे आप लेकर के आ सकते हैं, क्योंकि Kashmir में अभी जो स्नोफॉल आपकी आज पड़ रही है, कल पड़ी थी, वो लगभग बनी रहेगी आपकी अप्रैल के एंड तक। आप पड़ी हुई स्नोफॉल का बहुत अच्छा आनंद ले सकते हैं और गुलमर्ग जाकर के तो आप बहुत सारी स्नो स्पोर्ट्स एक्टिविटी का आनंद भी ले सकते हैं। आइए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन में और पैकेज की जानकारी हासिल कर सकते हैं और पैकेज की जानकारी हासिल करते हैं। इसके साथ साथ अगर आपको YTBHARAT से वीडियो से जुड़े हुए कोई भी सवाल रह जाते हैं तो आप कमेंट करके तुरंत पूछ लीजिए। चैनल Subscribe करिए, साथ ही में लगे बेल आइकन को दबाइए।
नमस्कार दोस्तों, हम आ गए हैं Kashmir समर स्पेशल की सीरीज के एक बहुत ही जबरदस्त वीडियो के अंदर, जो आपका होने वाला है सिक्स नाइट सेवन डेज के लिए kashmir tour. दोस्तों सबसे पहले इस पैकेज की हाईलाइट के अंदर आपको बता देते हैं कि आपको किस किस डेस्टिनेशन पर कितने कितने दिन रुकने को मिलेगा। इस होटल के अंदर आपको टू नाइट मिलेगा श्रीनगर के अंदर स्टे, वन नाइट गुलमर्ग में, टू नाइट पहलगाम में, one night Srinagar in house boat. ये आपको पैकेज प्रोवाइड किया जा रहा है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसकी ट्रैवल ड्यूरेशन और डेट क्या होने वाली है। फर्स्ट अप्रैल से लेकर के थर्टीएथ जून की ये ट्रैवल डेट्स के बीच में आपको ये रेट्स वैलिड होने वाले हैं। सिक्स नाइट सेवन डेज का ये टोटल पैकेज होने वाला है। आइए एक एक करके अब आपको जानकारी देना स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले कौन से होटल यूज किए जा रहे हैं वो आप एक बार देख लीजिए। श्रीनगर के अंदर होटल ट्राइडन, होटल विला या सिमिलर। उसके बाद डिलक्स पैकेज की बात करें तो ये होटल गुलमर्ग में स्टैंडर्ड में ये है, डिलक्स में ये है। और उसी के अकॉर्डिंग आपको यहां पर समर के कपल के रेट्स में आपको बताने जा रहा हूं क्या पड़ने वाले हैं। 29,000 स्टैंडर्ड पैकेज में और डिलक्स पैकेज अगर आप लेते हैं तो 38,000 यहां पर पड़ने वाला है। अब दोस्तों आप लोग का ये सवाल होगा कि पहले जो YTBHARAT पर पैकेज आते थे वो चीप होते थे, सस्ते होते थे, ये महंगे क्यों हैं? तो मैं आपको बता देता हूं, वो जो आते थे पैकेज वो पहली बात तो समर स्पेशल नहीं है, विंटर के लिए थे, नॉन सीजन के रेट्स थे और वो थे फोर नाइट फाइव डेज के। ये हैं सिक्स नाइट सेवन डेज के जो मोस्ट डिमांडिंग है और ये समर स्पेशल रेट्स हैं जो ऑटोमेटिकली जब सीजन आता है तो थोड़े से इंक्रीज हो जाते हैं। ये आप पॉश करके एक एक होटल की detail, Srinagar standard deluxe, Gulmarg standard deluxe, Pahalgam standard deluxe, house boat, ये दोनों आपको अलग-अलग प्रोवाइड की जाएंगी, ये मैंने आपको बता दी। अब चलिए आगे चलते हैं।
आपको और डिटेल में आपको बताने जा रहा हूं। यहां पर देख लीजिए, सुपर डिलक्स की अगर आप बात करें तो 45,000 का पड़ेगा, प्रीमियम की बात करें तो 52,500 का पैकेज ये पड़ने वाला है। डिटेल आइटनरी एक एक करके आपको बताना स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले डे वन में हम चलेंगे अराइवल एट श्रीनगर एयरपोर्ट पहुंचेंगे। उसके बाद आपका ट्रांसफर किया जाएगा श्रीनगर के होटल के अंदर। उसके बाद आप रिलैक्स करिए और एंजॉय करिए श्रीनगर के मुगल गार्डन में। मुगल गार्डन में आपको क्या-क्या मिलेगा? मुगल गार्डन में आपको निशंत, शालीमार, चश्मा शाही, ये तीन आपको पार्ट्स मिलने वाले हैं जो मुगल गार्डन के अलग-अलग एरिया हैं। और यकीन मानिए मुगल गार्डन का जो नज़ारा होता है वो बहुत ही ज़बरदस्त होता है। और सामने जो पास में डल लेक है वो इसकी सुंदरता में और चार चांद लगा देती है। अब चलते हैं आगे, डे टू की बात कर लेते हैं। डे टू में आप निकलेंगे श्रीनगर से सोनमर्ग या उसे सोना मार्ग के नाम से भी जाना जाता है, और वापस आप आएंगे श्रीनगर। फुल डे का टूर होने वाला है, लगभग 87 किलोमीटर्स का 3 आवर्स की जर्नी है। आपका 2800 मीटर्स की ऊंचाई पर है सोनमर्ग अबव सी लेवल से। इसे हम गोल्डन मेडो के नाम से भी जानते हैं। और आगे इसकी आप डिटेल और पढ़ लीजिए। At the end head of the river Sindh with beautiful mountain and glacier, the resort is surrounded by many places of interest like Thajiwas Glacier at zero point. One can enjoy this by pony or local union cab or direct payment basis and overnight stay at Srinagar in hotel. क्या क्या आप यहाँ पे हाईलाइट्स हैं? Sindh river, Apple valley, finishing point, rafting point, Ganga Neer वाले कड़ाल, ये सब चीजें हैं जहां पर आप जाकर के टूर में विजिट करेंगे। इसके बाद चलते हैं आपको डे थ्री पर ले जाते हैं। श्रीनगर से गुलमर्ग इस दिन आप जाएंगे। Day tour for standard category के लिए आपका होने वाला है। After breakfast transfer to Gulmarg via Tanmarg, check in to hotel at after relax enjoy Gulmarg करिए। द मीडोज ऑफ फ्लावर, छप्पन किलोमीटर की ये जर्नी होगी श्रीनगर से। छब्बीस सौ नब्बे मीटर के अबव सी लेवल से है Gulmarg. This is also India's premier ski resort है गुलमर्ग के अंदर। इन विंटर के अंदर आप बहुत ज़्यादा एंजॉय कर सकते हैं। वर्ल्ड की हाईएस्ट गोल्फ कोर्स गुलमर्ग के अंदर ही है और बहुत सारी स्नो एडवेंचर स्पोर्ट्स एक्टिविटी यहाँ पर आप कर सकते हैं। गुलमर्ग के अंदर ही आपको वर्ल्ड की सेकंड केबल कार आपको राइड करने को मिल सकती है जो आपकी अपनी कॉस्ट पर होगी। इसे हम गोंडोला राइड के नाम से जानते हैं। हाईलाइट क्या है? Cherry valley, apple valley, Tanmarg golf course, Jai Jai Lakshmi मंदिर, वालनट फील्ड, राइस फील्ड और Not but least आपका गंडोला केबल कार राइड। अब चलते हैं डे फोर की बात कर लेते हैं। गुलमर्ग से आप पहलगाम निकलेंगे, ब्रेकफास्ट करने के बाद ट्रांसफ़र आपको किया जाएगा पहलगाम। पॉपुलर हॉलीडे रिजॉर्ट है पहलगाम। 95 किलोमीटर्स की ये जर्नी है श्रीनगर से और 2400 मीटर है अबाउ सी लेवल से। The town of Pahalgam village of shepherd के नाम से जानता है। ब्रेथ टेकिंग व्यूज हैं अल्पाइन पीक्स के। The Lidder and Sheshnag rivers tumbling down the picturesque deep cut mountain valley है ये। It is also entry point of famous Amarnath cave का ये एंट्री पॉइंट है, जो होली साइट है हिंदू लोगों के लिए। On your way you visit Awantipora ruins, the 1100 years old temple. यहाँ पर आपको घूमने को मिल सकता है, dedicated to dedicated to Lord Vishnu. Highlights आपको बता देते हैं, सेफ्रॉन वैली, मटन मंदिर, bed factory, apple valley, Lidder river, Awantipora ruins, rafting point, ये सब इसके हाईलाइट हैं। अब चलते हैं डे फाइव की ओर। पहलगाम से आप ब्रेकफास्ट करने के बाद ट्रांसफर किया जाएगा। The resort is surrounded by valley. Visit be the on direct payment basis. One can enjoy these places by hiring local union cab और pony on direct payment basis and overnight आप स्टे करेंगे पहलगाम के अंदर। पहलगाम से डे सिक्स पर आपको ट्रांसफ़र किया जाएगा श्रीनगर। ब्रेकफास्ट करने के बाद transfer to Srinagar and visit historical places. Hazratbal आप जाएंगे, शंकराचार्य टेम्पल, जामा मस्जिद, पारी महल एंड इवनिंग में एक घंटे के लिए आपको मिलेगी कॉम्प्लीमेंट्री शिकारा राइड डल लेक के अंदर और उसके बाद आपका स्टे होने वाला है श्रीनगर के होटल में। इस दिन की हाईलाइट आपकी हैं Srinagar historical places, Hazratbal, Shankaracharya temple, Jama Masjid, Pari Mahal, shikara ride and Dal lake. आप आ जाते हैं सेवन्थ डे। इस दिन आप अर्ली मॉर्निंग उठेंगे, ब्रेकफास्ट करेंगे और उसके बाद आपका श्रीनगर एयरपोर्ट पर ड्रॉप कर दिया जाएगा। अब आगे बात कर लेते हैं इस पैकेज की कॉस्ट में क्या-क्या इंक्लूडेड है। Accommodation facility one double sharing room basis पर होने वाला है। ट्रांसफर फैसिलिटी आपकी होगी सिडान कार से, जो नॉन एसी होने वाली है। फूड फैसिलिटी आपका एमएपी प्लान के बेसिस पर होगा, जिसमें ब्रेकफास्ट और डिनर मिलेगा और स्टे। शिकारा राइड फैसिलिटी एक घंटे के लिए आपको कॉम्प्लीमेंट्री दी जाएगी। सारे टैक्सेस में पहले से ही इंक्लूडेड हैं पैकेज की कॉस्ट में। Pick and drop, pickup and drop आपको मिलेगा श्रीनगर एयरपोर्ट से। टूर में क्या क्या एक्सक्लूडेड है? Air fare, train fare, any meal जो स्पेसिफाइड नहीं बताया गया, expense of personal nature such as tips, telephone call, laundry etcetera. Any other item non specified in tour cost include guidance, guide and entrance fees during sites, ये इसमें कुछ भी इंक्लूड नहीं है। No stay in standard category, only day tour to Gulmarg. Standard category में आपको स्टे नहीं मिलेगा, सिर्फ गुलमर्ग का आपको डे टूर मिलने वाला है।
बाकी सारी जानकारियों के लिए कैसे पेमेंट करनी है, क्या कैंसिलेशन पॉलिसी है, इसके लिए आप वीडियो के टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन में दिए गए ट्रैवल कंपनी के नंबर पर कॉल करिए और इस पैकेज को बुक करवा लीजिए। एक ज़रूरी चीज़ दोस्तों ये भी है कि अगर आप इस पैकेज को आपको ज़्यादा लग रही है तो आप 4 नाइट 5 डेज़ के पैकेज को भी ट्रैवल कंपनी से बुक करवा सकते हैं अगर चाहें तो। मिलते हैं YTBHARAT के इस तरह के बहुत ही अगले इंटरेस्टिंग एंड इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों। बने रहिए YTBHARAT channel पर। धन्यवाद।
Subscribe कीजिए YTBHARAT channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो, और वो भी बिल्कुल फ्री में।